तो दोस्तो बैटलग्राउंट्स मॉबाइल इंडिया तो आखिरकार आ ही चुका है आपने इसको अपने मॉबाइल में इंस्टॉल कर लिया होगा ऐसे या वैसे और ना जाने किस तरीके से खेर आप इस वीडियो को आगे देखते रहे लाइक और शेयर करते हो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क्यूंकि मैं आपसे इसी वीडियो में इस बार में बात करने वाला हूँ कि ये बैन होगी या नहीं और इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ लेटेस्ट नोटिस के बारे में जो बैटल क्राउंड मोबाइल इंडिया ने ओफिशली लॉंच कर दिया है। और यहां पर कहीं पर्मनेंट बैन कहीं न हो जाए आपका अकाउंट वीडियो बहुत ज्याद से देखने हैं नमस्कार दोस्तों स्वागत था आपका टक्टॉक्टीवन के एक और नए एपिसोड में वीडियो को जल्दी से लाइकन शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब और यहां पर क्राफ्टर ने काफी जादा ख्याल रखा है कि जो काफी सारे लूप होल्स हैं उनका ध्यान रखा जाए और वो कवर कर लिये जाए ताकि कहीं कोई मोका न रह जाए कि यह गेम दोबारा बैन हो जाए तो यहां पर एक लेटेस्ट नोटिस निकल कराता है इंडिया ओफिशल कॉमुनिटी पॉलिशी और जहां पर आप देख सकते हैं कि जो एफेक्टिव डेट है वो है 17-6-2021 और यहां पर आप नीचे की दर्फ देखें तो यहां पर क्लेर ली लिखा है बिंग गूड स्कॉड मेट रिस्पेक्ट यूर फैलो सर्वाइवर्स टॉपिक कॉलिंग फॉर बैकप और यहां पर यह भी लिखा गया स्टे अवे फ्रॉम यहां पर बता गया है क्या क्या चीजें आपको नहीं करनी है जिसकी वजह से आपका अकाउंट बैन हो सकता है डिस्क्रिमिनेशन टॉक्सिक बिहेवियर प्रमोटिंग एंफेर एंवा कि आखिर क्या का रिस्पॉरबिल्टि से बन जाती है इस गेम को खेलते हुए क्या स्टस्टिंग बिखने को मिल जाएगा for example किस किस चीज की वज़े से आपका अकाउंट पर्मनेंट बैन हो सकता है और सामने clear जो लिखा गया है maximum एक दो तीन या फिर तीन चार चीजों को छोड़ कर कि आपका अकाउंट जो है वो पर्मनेंट बैन ही होगा दोस्तों यहां पर आपको लास्ट में देखने को मिल रहा होगा ट्रेड या सेल अकाउंट या कोई भी इस तरीके के अक्टिविटे में अगर इन्वाल होगा तो उसका भी अकाउंट पर्मनेंटली बैन कर दिया जाएगा यहां फिर abuse of open market store policies और उसके processes को लेकर तो तब भी आपका अकाउंट पर्मनेंट बैन ही होगा दोस्तों अगर आप यह चीज़ें देखेंगे डिटेल में तो मैं आपको इसका लिंक दे दूँगा आप इसको डिटेल में जाकर पढ़ सकते हैं और यहां पर आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि privacy policy को किस तरीके से इन्होंने सामने रखा है सर्वेश किस तरीके के होंगे कि चाइना से इनका कोई लेना देना नहीं है डेटा कहां store होगा क्या है इनकी policies 18 अबब वगएरा और भी बहुत कुछ और यहीं पर क्राफटर भी आपको एक information दे रहा है कि क्या अगर आप एक user खेलते हैं इस game को तो क्या आपकी duties बनती हैं क्या आपकी responsibilities हैं इस game को लेकर आपको किन-किन चीज़ों में आपको involved नहीं करना है और अगर कोई भी गलती से करता है इनमें involved अपने आपको तो यहाँ पर मिलेगी clearly penalty जोगी होगा आपका permanent account ban यहाँ पर data transfer को लेकर लोगों के मन में काफी ज़दा सवाल है कि क्या transfer हो रहा है क्या transfer नहीं हो रहा है यहाँ भी clearly जो आपको देखने को मिल सकता है कि character related information बागी information और social media से लेके information inventory यह workshop से जुड़ी information royal pass है settings है और काफी another जो details है वो इन्होंने start में दी हुई है फिलाल के लिए जो game है आखिर आ ही गया है फिलाल मेरी आपसे request है कि ऐसे abuse मत कीज़ेगा playing moderation यानि कि इस game को जिम्मेदारी से खेलिएगा इतनी अती भी मत कर देना कि दो दिन के अंदर अंदर यहाँ फिर क्या पता गेम ही दुवारा बैन हो जाए तो यहाँ पर game में इस तरीके का environment बनाया गया है यानि कि अगर आपकी सीख का सफाया करते हो तो वहाँ पर आपको kill नहीं यानि कि finish देखने को नजर आएगा red blood की जगा जो है वो green blood कर दिया गया है green blood नहीं यानि कि green पत्तिया ही कर दी गई है यह चीज़ों को बार बार बताते हुए यह कह रहे हैं कि एक simulation है यह एक real world नहीं है यह एक virtual game है दोस्तों crafter ने जो है वो पूरा द्यान रखा इस बात का और यहाँ पर जो है वो policies लाकर यह बताते है rules of conduct दोस्तों और यहाँ पर जो community policy है किस तरीके से users की जिम्मेदारी बन जाती है इस game को जिम्मेदारी से खेलना और अगर आप इस game को किसी भी वज़ा से install नहीं कर पाए है तो उसका भी link description में में दे दूँगा जाकर अपना trial version ले लीजिए यानि कि early access कर लीजिए अगर आपने register कर लि आप बभाई!